नमस्कार, मैं हूं अंशिता। तो बीजेपी ने अपने ही घोषणा पत्र समिति के अध्यक्ष रहे नेता को भ्रष्ट बता दिया है। अब वो कह रही है कि विवेकानंद को जेल भेजो। चौंकिए मत, बीजेपी का हृदय परिवर्तन नहीं हुआ है, बल्कि कहानी में ट्विस्ट ये है कि बीजेपी नेता अब कांग्रेस में शामिल हो चुके हैं। यानी कांग्रेस में शामिल होते ही बीजेपी के पूर्व नेता भ्रष्ट हो गए और उनके घर ईडी, आईटी सब पहुंच गए। हैरानी की बात यह भी है कि ये कोई छोटे मोटे नेता नहीं थे, बल्कि बीजेपी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे। अब लोग मजे ले रहे हैं कि जनता के लिए बीजेपी के वादों की लिस्ट तैयार करने वाले बीजेपी नेता खुद ही अपनी संपत्ति का लेखा जोखा नहीं रख पाए, या फिर क्योंकि वो तब बीजेपी में थे इसलिए उन्हें इसकी जरूरत महसूस नहीं हुई। और तो और ईडी को घोटाले की बू आई इनके कांग्रेस में शामिल होने के बाद। अब तेलंगाना में पूर्व बीजेपी और वर्तमान में कांग्रेस नेता के खिलाफ इस कार्रवाई के बाद आप लोग खुद ही तय कर लीजिए कि जी विवेकानंद का ज्यादा बड़ा गुनाह क्या है, बेहिसाब संपत्ति या फिर बीजेपी छोड़ कांग्रेस में शामिल होना। वैसे तो तेलंगाना में ताबड़तोड़ छापेमारी चल ही रही है, लेकिन जी विवेकानंद के घर ईडी और आईटी की छापेमारी ने बीजेपी को बुरा फंसा दिया है। अब बीजेपी पर बदले की राजनीति करने का आरोप भी लग रहा है। आप जानते ही हैं कि तेलंगाना में 30 नवंबर को विधानसभा चुनाव के लिए वोटिंग होनी है। इसी बीच राज्य में कई जगह आईटी अधिकारियों की टीम की छापेमारी जारी है। इससे तो राज्य की राजनीति का पारा गरमाया हुआ ही था, लेकिन जैसे ही ये खबर आई कि ईडी और आईटी के निशाने पर अभी-अभी बीजेपी छोड़ कांग्रेस में शामिल हुए जी विवेकानंद भी आ गए, तो सभी के कान खड़े हो गए। चर्चा होने लगी कि हो ना हो ये छापेमारी बीजेपी के इशारे पर बदले की भावना से ही की गई है, क्योंकि नेता ने चुनाव से ठीक पहले बीजेपी को झटका जो दे दिया था। बता दें कि जी विवेकानंद ने 1 नवंबर को राहुल गांधी की मौजूदगी में कांग्रेस का हाथ थाम लिया था और बीजेपी से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद कांग्रेस ने उन्हें चिन्नूर विधानसभा सीट से टिकट भी दे दिया। इससे बीजेपी का खून और खौल गया। नतीजा, 20 दिन भी नहीं बीते कि कांग्रेस नेता ईडी और आईटी के निशाने पर आ गए। इसी को लेकर राजनीति के जानकार दावा कर रहे हैं कि अपने नेता के इस झटके को बीजेपी पचा नहीं पाई, इसलिए ईडी और आईटी दोनों जांच एजेंसियों को जी विवेकानंद के घर का रास्ता दिखा दिया। वहीं कुछ लोग ये भी आरोप लगा रहे हैं कि जब तक ये बीजेपी में थे कोई छापेमारी नहीं हुई, एक सिपाही तक इनके घर नहीं पहुंचा, इनकी छवि भी एकदम साफ सुथरी थी। लेकिन जैसे ही कांग्रेस के हो गए, घपलेबाज, घोटालेबाज, भ्रष्टाचारी सब कुछ हो गए। कुछ तो ये भी कह रहे हैं कि बीजेपी में रहकर जो 600 करोड़ की संपत्ति बनाई है अब पार्टी वापस ले रही है, और क्या। खैर, कयास और आरोपों का दौर तेज हो गया है। चलिए अब मामला जान लेते हैं कि आखिर किस आरोप में यह छापेमारी हुई है। तो आपको बता दें कि 21 नवंबर को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की टीम कांग्रेस नेता जी विवेकानंद के घर और अन्य ठिकानों पर पहुंची।
उस समय पूर्व बीजेपी नेता अपने घर पर ही थे। आवास के बाहर सुरक्षा कर्मियों को तैनात कर दिया गया। बताया गया कि ये छापा टैक्स चोरी के मामले को लेकर पड़ा है। अधिकारियों ने विवेकानंद के परिवार के स्वामित्व वाली विशाखा इंडस्ट्रीज लिमिटेड पर छापेमारी शुरू की थी। इसके बाद हैदराबाद, मंचेरियल और कुमारम भीम आसिफाबाद जिलों में उनके आवासों और कार्यालयों की भी तलाशी ली। इनके अलावा पेद्दापल्ली जिले के मंचियारला और रामानगुंडम के एनटीपीसी क्षेत्र में उनके घरों पर निरीक्षण किया गया। विवेक के भाई वेल्लमपल्ली कांग्रेस उम्मीदवार विनोद के बंजारा हिल्स स्थित घर की भी तलाशी ली गई। निरीक्षण के तहत आईटी और ईडी की टीमों ने विवेक और उनके परिवार के सदस्यों से पूछताछ की और कई जानकारियां हासिल की। यही नहीं, चुनाव आयोग के आदेश पर हैदराबाद सैफाबाद पुलिस ने हाल ही में बशीरबाग में आईडीबीआई बैंक में जांच की। उन्होंने विजिलेंस सिक्योरिटी सर्विसेज के खाते में ट्रांसफर किए गए 8 करोड़ रुपए के लेन देन के बारे में पूछताछ की। ये पाया गया कि पैसा विशाखा इंडस्ट्रीज के बेगमपेट के एचडीएफसी खाते में ट्रांसफर किया गया है। विवेक इसके अध्यक्ष हैं और इसे फ्रीज कर दिया गया था। दरअसल जी विवेकानंद पर यह गाज उनके चुनावी हलफनामे की वजह से गिरी। उन्होंने नामांकन के दौरान अपने हलफनामे में अपनी संपत्ति का उल्लेख किया था। चुनावी हलफनामे के अनुसार उनके पास लगभग 600 करोड़ रुपए की संपत्ति है और जी विवेकानंद सबसे अमीर उम्मीदवार बनकर उभरे। अब राजनीति के जानकार कह रहे हैं कि इसी मुद्दे को बीजेपी ने लपक लिया और ED-IT को काम पर लगा दिया। लेकिन ये कार्रवाई इसलिए सवालों में घिर गई है क्योंकि जिनकी संपत्ति अब ईडी को खटक रही है वो तब क्यों नहीं खटकी जब ये बीजेपी नेता थे। कांग्रेस नेता ने मात्र 20 दिन में ही टैक्स चोरी तो नहीं कर ली होगी, यानी टैक्स चोरी तो तब भी चालू रही होगी ना जब वो बीजेपी में थे, तब ईडी और आईटी ने छापा क्यों नहीं मारा? यही नहीं, 600 करोड़ की संपत्ति मात्र 20 दिन में तो नहीं बन गई होगी। यही नहीं, इनके बैंक अकाउंट पर पहले निगरानी क्यों नहीं रखी गई? मतलब बीजेपी नेता रहते हुए कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अगर बीजेपी का साथ छोड़ा तो सारी जांच एजेंसियां आपके पीछे पड़ जाएंगी। हालांकि एक तरह से देखा जाए तो कांग्रेस में शामिल होना जी विवेकानंद के लिए घर वापसी ही कहा जाएगा, क्योंकि जी विवेकानंद ने 2009 में पेद्दापल्ली लोकसभा सीट से कांग्रेस उम्मीदवार के रूप में जीत हासिल की थी, लेकिन 2014 में बीआरएस से हार गए। वो 2016 में बीआरएस में चले गए और फिर 2019 के चुनाव में टिकट नहीं मिलने पर उन्होंने पार्टी छोड़ दी और बीजेपी में शामिल हो गए। उन्होंने दुब्बाका और हजूराबाद में हुए उपचुनावों में भाजपा की जीत के लिए योजना बनाने और रणनीति बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने मुनुगोड़े उपचुनाव में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। फिलहाल बीजेपी में घोषणा पत्र समिति के अध्यक्ष थे।
इसलिए जब इन्होंने कांग्रेस का दामन थामा तो बीजेपी के लिए ये किसी बड़े झटके से कम नहीं था। तो वापस आते हैं मुद्दे पर, तो 21 नवंबर को हैदराबाद के साथ साथ संयुक्त आदिलाबाद, करीमनगर और वारंगल जिलों के कई इलाकों में छापेमारी की गई। खास बात यह है कि केंद्रीय जांच एजेंसियों के निशाने पर सिर्फ सत्तारूढ़ बीआरएस और मुख्य विपक्षी कांग्रेस के ही नेता हैं। इन्हीं के ठिकानों और उनके करीबियों के यहां लगातार छापे पड़ रहे हैं। इससे पहले ही बीजेपी सवालों में घिरी हुई है। लोगों का कहना है कि ऐसा करके सिर्फ चुनावों को प्रभावित करने की कोशिश हो रही है। चुनाव के बीच में जांच एजेंसियों का एक्टिव होना राज्य में हलचल पैदा करता है। ऐसा करके बीजेपी सत्तारूढ़ बीआरएस और मुख्य विपक्षी कांग्रेस के नेताओं को व्यस्त रखना चाहती है। इससे वो अपने चुनाव प्रचार पर फोकस ना कर सकें। सिर्फ यही नहीं, इससे उम्मीदवारों और पार्टियों की छवि भी खराब हो जाए और इसका फायदा बीजेपी को हो जाए। यानी राज्य में बीजेपी तो पहले ही घिरी हुई थी, इसी बीच जी विवेकानंद के खिलाफ हुई छापेमारी ने बीजेपी को उल्टा फंसा दिया है। अब जानकार तो ये भी दावा कर रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि बदले की भावना में बीजेपी का दाव उसके लिए ही उल्टा पड़ जाए। तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसे भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।